शाम के पाँच बजने वाले हैं और यहाँ बैंगलोर का मौसम आपको बता देती हूँ। तो यहाँ है ना क्लाइमेट बहुत ज़्यादा प्लीजेंट हो गया है। पंद्रह बीस दिन से रोज़ ही यहाँ शॉवर्स हो रहे हैं, रोज़ ही बारिश हो रही है। पौधे भी मेरे एकदम खिल गए हैं, खुशनुमा हो चुके हैं क्योंकि गर्मी काफ़ी बढ़ गई थी। और मैंने यहाँ पालक भी लगाई है, जैसे ही ये बड़े होंगे ना इसकी कटिंग भी बताऊँगी और इसकी रेसिपी भी शेयर करूँगी। तो बारिश यहाँ शुरू हो चुकी है। चलिए इस बारिश के मौसम में कुछ गर्मा गर्म बनाते हैं, कुछ टेस्टी बनाते हैं। तो आज है ना मेरी फ्रेंड की मम्मी आई है, यानी मेरी आंटी आई है, उन्होंने बोला मुझे मेरे बचपन की याद आ रही है एक रेसिपी की, वो रेसिपी आजकल नहीं मिलती। तो मैंने बोला चलिए बताइए आप मुझे और मैं बनाती हूँ आपके लिए। तो वही रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। एक कप मैदा, एक कप गेहूँ का आटा, अजवाइन और नमक ऐड कर लिया है और तीन से चार बड़े चम्मच आप इसमें डाल दें देसी घी। अब इसको अच्छी तरह से मोइन करेंगे। ये रेसिपी इतनी खस्ता है ना और इतनी क्यूट भी है कि आप देखते ही इसे खाने का मन करेगा। तो एक चम्मच है ना मैंने यहाँ और एक देसी घी डाल दिया है। इस तरह से मुट्ठी बनने से बनना चाहिए, बस ये आपको ध्यान देना है। तो एक साथ ज़्यादा भी मत डालिएगा, अदरवाइज़ ऑयली बनेगी रेसिपी। अब एक बहुत ही स्पेशल टिप इसमें मैंने ऐड कर लिया है lemon juice. Lemon juice add करने से ना जो ऊपर की लेयर में ना बबल्स होते हैं फ्राई करने के बाद वो नहीं होंगे, तो ये ज़रूर आप ट्राई करें, ये मेरी आजमाई हुई टिप है। पानी डालते हुए इसका सख्त आटा लगा देंगे। देख सकते हैं आप मैंने बहुत ज़्यादा टाइट आटा लगाया है क्योंकि इसको रेस्ट पे रखेंगे ना तो थोड़ा हल्का सा ढीला भी हो जाएगा। इसे कवर करके पंद्रह बीस मिनट छोड़ देती हूँ। और यहाँ मैंने आलू बॉईल कर लिए थे और आलू को जब भी आप यूज़ करते हैं बॉईल आलू को कोई भी रेसिपी में, तो आलू को है ना अच्छी तरह से बॉईल करके ठंडा होने दें तीन चार घंटे पहले आप प्लान करके करें और उसके बाद आप उसको यूज़ करेंगे ना, उसमें स्टार्च कम होगी, उसका चिपचिपापन कम होगा। तो आलू को मैंने यहाँ अच्छी तरह से मैश कर लिया है, इसे साइड में रखती हूँ। अब यहाँ एक मसाला हम फ्रेश कूटेंगे। तो साबुत धनिया एक बड़ा चम्मच लेके इसे कूट लिया है और दरदरा ही आपको इसको कूटना है। और यहाँ मेरे पास ऑलरेडी कूटा हुआ है ना सौंफ का पाउडर है, तो मैंने वही ले लिया है। अदरवाइज़ आप सौंफ को भी धनिया के साथ ही कूट सकते हैं। अदरक और हरी मिर्च चार ले ली है, अदरक के चार पाँच छोटे टुकड़े, इसको भी मैं पेस्ट कर लूँगी और इसमें डालूँगी धनिया की डंडियाँ। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो ये हमारा पेस्ट बन के रेडी है। दरदरा ही रखना है, मिक्सी में नहीं करिएगा, इस तरह से करिएगा। अब एक बोल में कुछ मसाले लेते हैं, जैसे रेड मिर्ची पाउडर, हल्दी, नमक, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, साथ ही में मैं ले रही हूँ इसमें चाट मसाला और आमचूर पाउडर। तो मसाले आप इस तरह से निकाल के रखें और थोड़ा सा शुगर भी लिया है इसका टेस्ट बैलेंस करने के लिए। अब चलिए इसका मसाला बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ कढ़ाई रख ली है और ये मेरी स्टील की कढ़ाई है। तो जब भी मैं स्टील की कढ़ाई यूज़ करती हूँ सबसे पहले खाली कढ़ाई में गरम करती हूँ। ऐसा ही प्रोसेस करने से ये जो स्टील की कढ़ाई है ना हमारी एकदम नॉनस्टिक में कन्वर्ट हो जाती है। तेल में मैंने जीरा और हींग ऐड कर लिया है और कुटा हुआ जो धनिया था और सौंफ थी वो ऐड कर लिया है, करी लीव्स ऐड कर लिया है और जो मसाला हमने कुटा था दरदरा अदरक और हरी मिर्च का, उससे सौटे कर लेंगे तीस सेकंड के लिए। इसके बाद सूखे जो सारे मसाले एक बोल में निकाले थे वो ऐड कर लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने से दो फ़ायदे होते हैं, एक तो जलता नहीं है, दूसरा मसाले अच्छी तरह से फूल जाते हैं, तब अच्छी तरह से पकते हैं। इसके बाद उबले हुए छः से सात आलू मैंने यहाँ डाल लिए हैं। इसे मिक्स कर लेंगे। फ्लेम अभी आपको लो ही रखना है और इस मिक्सचर को आप ठंडा होने देते हैं। यहाँ चलिए चटनी बना लेते हैं इसके साथ सर्व करने के लिए। तो धनिया, थोड़ा सा पुदीना, अदरक और हरी मिर्च ऐड कर लिया है। साथ ही में इसमें मैं ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स चाट मसाला चटपटा बनाने के लिए, कच्चा जीरा, नमक स्वाद अनुसार, लेमन जूस एक चम्मच और कोई भी नमकीन आपके पास हो वो इसमें ऐड करें और इसे आप पीस लें। थोड़ा सा पानी अगर लगे तो आप डालिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए हमारी बेहतरीन गाढ़ी चटनी रेडी है। मिक्सी जार में आप पानी लेते हुए मैं इसमें ऐड करूँगी और परफेक्ट इसकी कंसिस्टेंसी है फ्रेंड्स, इसकी रंगत देखिए। तो ये आप नमकीन ज़रूर डालें चटनी में, बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है और एक बॉडी मिलती है चटनी को। अब यहाँ मीठी चटनी भी रेडी कर रही हूँ। तो मैंने सौंठ की रेसिपी आपसे कई बार शेयर की है। तो सौंठ ले लिया है जिसे आप आराम से पाँच से छः महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। बस इसमें पानी डालूँगी और कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेंगे। ये देखिए तो हमारी मीठी चटनी भी रेडी है। अब चलिए मैंने यहाँ धनिया भी चॉप कर लिया है और हरी मिर्च इसके साथ सर्व होती है। तो हरी मिर्च को हल्का हल्का कट लगा के हम फ्राई करेंगे ताकि वो उछले नहीं। तो यहाँ देखिए मसाला जब ठंडा हो जाए उसके बाद ही आप धनिया डालेगा। गरम गरम में डालते ना धनिया काला हो जाता है। तो इसे मैं ठंडा होने के बाद ही इसमें धनिया ऐड कर रही हूँ और रेडी है फ्रेंड्स हमारी स्टफिंग एकदम बढ़िया और टेस्टी ये लगती है। इससे पराठे वगैरह भी आप बना सकते हैं फ्रेंड्स और आप चाहे तो छोटे छोटे गोल बॉल्स बना के रख सकते हैं, बट मैं ऐसा नहीं कर रही हूँ, मैं डायरेक्ट चम्मच से ही इसको फिल करने वाली हूँ। तो चलिए आइए देखते हैं आगे का प्रोसेस। तो यहाँ आटे ने भी अच्छा रेस्ट कर लिया है। अब इसे हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से नीट कर लेंगे और फिर एक लोई तोड़ लेते हैं बड़ी वाली और इसको है ना इस तरह से रोल कर ले आप। तो मैं चकली का यूज़ कर रही हूँ इसे रोल करने के लिए और फिर हम इसकी छोटी छोटी और लोइयाँ और पेड़े कट कर लेंगे। इसके लिए मैं यहाँ पिज़्ज़ा कटर का यूज़ कर रही हूँ और छोटी छोटी लोइयों को कट कर लेंगे और इस तरह से फ्लैट करके रेडी कर लेंगे। आटे को आप है ना कवर करके रखिए ताकि ये ड्राई ना हो। इसे बेलते समय आपको ना ही सूखा आटा लेना है, ना ही तेल या घी, कुछ भी नहीं लगाना है। डायरेक्टली आप इसको ओवल इस तरह से बेल लें और पतला आपको बेलना है। इसके बाद इसको हम कट कर लेंगे और इस तरह से पानी लगा के इसको सील कर लेंगे। हम बनाने जा रहे हैं मिनी समोसे। जी हाँ फ्रेंड्स, आंटी की बचपन की यादें ताज़ा करने के लिए मैं यहाँ मिनी समोसे बना रही हूँ जो एक रुपये में चार उनको मिलते थे। चम्मच के हेल्प से स्टफिंग को अच्छी तरह से भर लेंगे और दूसरे साइड से एक साइड इस तरह से पिंच कर ले और ये देखिए हमारे जो मिनी समोसे हैं परफेक्टली पैक हो जाते हैं, ये देखिए, और बहुत ज़्यादा क्यूट भी लग रहे हैं ना। तो बस पानी लगा के आप इस तरह से ट्रायंगल फोल्ड करें और इसका कोन बना ले अंदर स्टफिंग भरे आप अच्छी तरह से। और जो अपोजिट साइड है जॉइंट के, वहाँ पे इस तरह से एक पिंच करना है और बस आपको इसको पकड़ के अच्छी तरह से सील कर लेना है। अच्छी तरह से सील करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और देखिए फ्रेंड्स, झटपट मैंने इतने सारे मिनी समोसे बना लिए हैं और इसे कवर करके ही रखिएगा ताकि ये ड्राई ना हो और एक साथ आप थोड़े से बना लीजिएगा, फिर आप फ्राई करिएगा। तो चलिए फटाफट से इसे फ्राई करने के प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ ऑयल गरम करने रख दिया है। एकदम हल्का गरम ऑयल चाहिए तो आप क्या करें, थोड़ा सा आटा इस तरह से डाल के देखें, एकदम हल्के से ऊपर आना चाहिए, ऐसा ही ऑयल चाहिए। अगर आप हॉट ऑयल में डालोगे ना तो परफेक्ट नहीं बनेंगे, बबल्स आ जाएंगे और ऊपर से लाल हो जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे आपके मिनी समोसे। तो फटाफट से सारे समोसे को अंदर ऐड कर लेती हूँ। तो मैंने यहाँ थोड़ी बड़ी कढ़ाई ही रखी है, ये देखिए, और अच्छी तरह से इसको हम लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे। पहले आपको बिल्कुल टच नहीं करना है, इसके बाद आप चम्मच से हल्का हल्का इस तरह से उलटते पलटते हुए समोसे को लो फ्लेम पे फ्राई करिए। ये देखिए सारे ऊपर आ गए हैं, बस उलटते पलटते मैं इसे फ्राई करते जा रही हूँ। एक बैच को फ्राई होने में चार से पाँच मिनट लग गए हैं फ्रेंड्स। और देखिए हमारे जो मिनी समोसे हैं ये बन गए हैं। हल्के गोल्डन ब्राउन होने तक आपको करना है। देखिए इस पर बबल्स भी बिल्कुल नहीं आए, एकदम परफेक्ट तरीके से ये मिनी समोसे बने हैं। ये देखिए, चलिए फटाफट से इसे टिश्यू पेपर पे निकाल लेती हूँ ताकि एक्सेस ऑयल निकल जाए और दूसरे समोसे भी इसी तरह से फ्राई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स रेडी है हमारे मिनी समोसे। कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी? देखते ही बनाने का मन हुआ कि नहीं और मुंह में पानी आया कि नहीं, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। ये जो सारे मेजरमेंट, सारे टिप्स बताए उससे परफेक्ट समोसे बनेंगे, नॉन ऑयली बनेंगे, बबल्स बिल्कुल भी नहीं आए हैं, हलवाई से भी बहुत ज़्यादा बेटर और बहुत ज़्यादा टेस्टी ये समोसे हैं। और ये जो मेजरमेंट मैंने आपको बताया ना, उससे 45 समोसे मेरे बने हैं मिनी। इसे आप ग्रीन चटनी सौंठ के साथ सर्व करें, बहुत ही डिलीशियस लगते हैं। साथ ही में फ्राइड हरी मिर्ची, ये देख सकते हैं आप, एकदम परफेक्ट बने हैं, खुले भी नहीं हैं। और सच बात बताओ कि दो तीन घंटे तक भी ऐसे ही क्रिस्प रहेंगे, खचाक करके टूटने वाले हैं, आपको मज़ा आ जाएगा। वन बाइट समोसा बोल सकते हैं। तो मैंने तो मेरी फ्रेंड की मम्मी के लिए बना लिए ये समोसे, आप भी बनाए और एंजॉय करो। और एक बार आप खाओगे ना, खाते जाओगे खाते जाओगे, ऐसे डिलीशियस ये समोसे हैं। तो आंटी ने कहा था एक रुपए के चार समोसे मिलते हैं, तो बस वही पेपर पे मैं दे रही हूँ, न्यूज़पेपर नहीं यूज़ कर रही हूँ, मैंने जस्ट नॉर्मल फुसके पेपर लिया है और मिर्ची भी साथ में दे रही हूँ। चलिए उनका रिएक्शन देखती हूँ। आप बनाएं और ट्राई करें ये समोसे। तब तक के लिए like, share and subscribe. Till then take care, bye bye.